देखे अभी डिलिवरी में थोड़ा डिले हो रहा था और वो डिले तीन से चार दिनों का था लेकिन विगत एक दिन हम लोगों ने इसका गैप रखा था उसके बास से हमारी मैक्सिमम डिलिवरी जो है वो हो गई है एक दिन का ही गैप बचा हुआ है लेकिन अभी हम लोगों ने दुकान की संख्या बढ़ाकर एक हजार से उपर भी लिखे गए हैं लग्वक्त तेरा सो के आसपास हमने रिटेलर्स की दुकाने कर दिया है और हम लोग अब जो हम लोग अपने लिए टार्गेट लिया है और जिसके लिए सभी को निर्देश बहुत कड़ाई से दिये ग रहे हैं 223 से हमने शुरू किया था पांस तारीक को और आज हम लोग लगभग तेरा सो दुकानों पर पहुंच गये हैं आट जुनों के इंतराल पर इसके अलावा कुछ जगों पर यह भी देखा गया है कि जो किराना व्यापारी हैं उनके पास में लेवर्स की भी कमी रहत हैं और उनके पास साधन भी नहीं रहते हैं इसके लिए हम लोगों ने उनको लोड़िंग रिक्षा मोहिया कराने का फैसला किया है और जिसका पूरा खर्ग नगनियुं के द्वारा वहन किया जाएगा ऐसे दो-तीन सो लोडिंग रिक्षा हमारे बाला लगाए जाएंगे लेबर के समद्ध में भी आज सुबह जब सभी जडोस की और वाट प्रवारियों के बीटिंग लेगे इसमें बताया गया है कि अगर लेबर की भी उनको आवशकता है तो कई सारे हमारे लेबर चाहें प्रदानमंतरी आवाशो जना चाहें हम्रित के हो चाहे हमारे दूसरे प्राइवेट बिल्डर्स के लेबर्स हो आजकर लोग अवेलेवल हैं और उनके पास मुने कोई काम नहीं है तो अगर उनको भी उनको किसी तरीके से यूज़ करना है तो लोग पास बना कर उनको भी दुपानों पर लगा के कर सकते हैं तो इन सब चीजों से हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी हालत में एक दिन से ज़्यादा काड़ी ले ना हो इसके लावा नगर नियुम की तरफ से हम लोग एक भी प्रियास कर रहे हैं कि हम लोगों ने एक पैकेट बनाया है जिसकी कीमत लगबग पान सो रुपए की है जिसमें आटा दाल चावल और वो सारी चीज़े हैं उसको हम लोग सोशल मीडिया के माध्यम से ही और प्रिपेड वेसिस पे वो करेंगे सप्लाई करेंगे लेकिन उसमें एक शर्त ये रखी है कि कम से कम दस पैकेट्स की अगर वो होगी डिमांड होगी तभी हम उसको पहुचाने का काम करेंगे ये सामानेते हैं जो मल्टीज हैं ये जो हमारे रहवासी संग हैं इस प्रकार के जो क्षेत्र हैं जो बल्क से जुड़े हुए हैं और हमारी डू-डू-डूर करेक्शन की गाड़ी से बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से कवर नहीं हो पाते हैं उनके लिए ये विशेश कर व्यस्था रहेगी और तकाल उनको सेम डे 24 गंटे में हम लोग पहुचाने की कोशिश करेंगे ये भी अभी दू-तिन गंटे के अंदर हम लोग लूँच करने हैं सब्सक्राइब के लिए विशेश करता है कि अगर वो दो कट्टे में हैं सप्लाइबर बराबर बनी हुई है लेकिन आपका ये कहना सही है कि कई बार होता है कि रीटेलर बहुत छोटी डिमांड प्लेस करता है सप्लाइबर से कि अगर वो दो कट्टे चीनी या दो कट्टे चावल अगर मंगाता है तो supplier जो है वो असमर्चता अपनी वेक्त करता है कि मैं अपनी गाड़ी नहीं भेज़ पाऊंगा और retailer का यह कहना है कि हमारी गाड़ी डोट डोट वितरण में लगी है order देने में लगी इसलिए हम भी ग देशित किया गया है कि प्रतेक जेडो को रूट वाइज हम लोग दो तीन लोडिंग रिक्षा उपलब्द करा रहे हैं और अगर किसी retailer को सामान मंगवाने में असुईदा हो रही है तो वो गाड़ी यूज करके wholesaler से सामान मंगवा भी सकता है या अगर दो तीन retailers का जो साम झाल